हेलो बच्चों, how are you? I hope आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और जबरदस्त होंगे। तो मैं आपका अपना Ayush sir आप सभी का एक बार फिर से इस NEET Vision के बेहतरीन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर सभी का स्वागत करता हूँ। आज मैं आप सभी के सामने फिर से एक नया लेक्चर लेकर के आया हूँ। हाँ, चैप्टर वही है लेकिन टॉपिक इस लेक्चर में बदल जाएगा। याद करो प्रीवियस लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था, some basic concept of chemistry का। Some basic concept of chemistry में अपन ने प्रीवियस लेक्चर में chemistry के बारे में पढ़ा था, chemistry क्या होता है, साइंस क्या होता है। बेसिकली अपन matter के बारे में पढ़े थे कि matter कितने तरीके के होते हैं, solid, liquid, gas. Chemical classification के बारे में पढ़ा था, फिजिकल क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ा था और हर एक चीज को अपन ने डेप्थ में क्लियर किया था। सिर्फ ऐसा नहीं पढ़ लिया था कि हाँ solid का डेफिनेट शेप होता है या डेफिनेट वॉल्यूम होता है तो वो दिखने में डेफिनेट शेप का होता है, उसका आकार कभी नहीं बदलता, इस तरीका से हमने नहीं पढ़ा, बल्कि उसमें भी अपन हर एक चीज का साइंटिफिक रीजन को समझते हुए आगे बढ़े थे। हर एक चीज का छोटा से छोटे बात को अपन ने क्लियर किया था, हवा में नहीं पढ़ लिया था सारी चीजों को। आज भी उन सारी चीजों का जरूरत पड़ने वाला है। याद करो जब मैं आपको chemistry के बारे में समझा रहा था तो मैंने आपको बताया था chemistry फर्दर थ्री पार्ट्स में डिविजिबल है, थ्री पार्ट्स में उसको डिवाइड कर दिया गया है। एक था ऑर्गेनिक, दूसरा था इनऑर्गेनिक और तीसरा था फिजिकल। और ये जो some basic concept of chemistry है ये कहीं ना कहीं इसका बहुत सारा पार्ट फिजिकल chemistry में आता है। और याद करो फिजिकल chemistry का जब अपन डेफिनेशन पढ़ रहे थे तब अपन ने कहा था ये एक ऐसा ब्रांच है chemistry का जिसमें हम लॉस के बारे में पढ़ते हैं। कैसे लॉस के बारे में पढ़ते हैं? ऐसे लॉस के बारे में पढ़ते हैं जो फिजिकल और केमिकल चेंजेस को गवर्न करता हो। तो उन्हीं लॉस के बारे में आज हम इस लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर का। तो आज का लेक्चर शुरुआत करते हैं law of chemical combination के साथ। लेकिन सबसे बड़ा सवाल, what is chemical combination? Chemical combination है क्या? तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि chemical combination is a chemical change. लेकिन अब सवाल उठता है कि आखिरकार आप कैसे समझेंगे कि कौन सा चेंज केमिकल है और कौन सा चेंज फिजिकल है, या आप कैसे समझेंगे कि यहाँ पर दो चीजें केमिकली कंबाइन हुए हैं। तो सबसे पहला तो यही समझना हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है कि chemical combination आखिरकार होता क्या है। तो आइए इसको कुछ एग्जाम्पल के थ्रू समझे तो ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। जैसे आपके सामने देख रहे हो कि एक बीकर में सोडियम हाइड्रोक्साइड डाला गया है और फिनोप्थलीन है, जिसका कलर क्या है? पर्पल। लेकिन ऊपर से जैसे जैसे आप हाइड्रोक्लोरिक एसिड को डाल रहे हो, धीरे धीरे इसका पर्पल कलर डिसअपियर हो रहा है और एक समय पे वो कलरलेस हो जा रहा है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब इसका पर्पल कलर ये शो कर रहा था फिनोप्थलीन का सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ कि सोडियम हाइड्रोक्साइड बेस है। लेकिन जब इसमें एसिड डाले जा, जा रहे हैं अपन, तो क्या हो रहा है, यहाँ पर न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो रहा है और न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होने के कारण इसका जो पीएच वैल्यू सेवन से ग्रेटर था, अब धीरे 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 न्यूट्रलाइज होकर के पीएच वैल्यू इसका सेवन पे आ जा रहा है, जो कि इस फिनोप्थलीन का कलर को कलरलेस बनने में मजबूर कर दे रहा है। अर्थात ये केमिकल कॉम्बिनेशन है कि नहीं है, आइए देखते हैं। यहां पर हुआ क्या, आपके पास था सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH और साथ में आप क्या डाल रहे हैं, HCl। तो ये क्या है बेटा, एसिड। ये क्या है बेटा, बेस। और आपको पता है जब भी एसिड और बेस आपस में रिएक्ट करता है तो सॉल्ट प्लस वाटर का फॉर्मेशन करता है और यहां पर जो सॉल्ट बनेगा वो NaCl बनेगा और वाटर जो बनेगा वो H2O बनेगा। ध्यान से देखना यहां पर, गौर से देखना यहां पर, यहां पर सॉल्ट प्लस वाटर का फॉर्मेशन हुआ। अब सवाल है कि क्या ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, क्योंकि जो फाइनल रिजल्ट आ रहा है वो क्या आ रहा है, सॉल्ट प्लस वाटर। मतलब अपन कह सकते हैं फाइनली जो हमारे पास मिल रहा है वो क्या मिल रहा है, सॉल्ट का सॉल्यूशन मिल रहा है, सॉल्ट का सॉल्यूशन मिल रहा है अपने को after the reaction of hydrochloric acid and NaOH as a base. अब इसके बाद एक और एग्जांपल आपके सामने, यहां पर भी हम सॉल्यूशन बना रहे हैं, किसका, सॉल्ट को पानी में डाल रहे हैं। यहां पर भी जो फाइनली आपके पास बन करके निकल करके आ रहा है वो क्या आ रहा है, सॉल्ट का सॉल्यूशन आ रहा है, क्योंकि यहां पर भी सॉल्ट है और पानी है, ये दोनों आपस में मिलेगा तो क्या बनाएगा, सॉल्ट का सॉल्यूशन बनाएगा। अब सवाल मेरा सुनना बड़ा ध्यान से, यहां पर भी सॉल्ट का सॉल्यूशन बना, यहां पर भी सॉल्ट का सॉल्यूशन बना, तो अब सवाल है कि कौन सा केमिकल कॉम्बिनेशन है, कौन सा केमिकल चेंज को रिप्रेजेंट कर रहा है, क्या ये केमिकल चेंज को रिप्रेजेंट कर रहा है या ये केमिकल चेंज को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो सवाल उठता हम कैसे पहचानेंगे? पहचानने का एक बहुत ही सिंपल सा तरीका है, और वो सिंपल सा तरीका क्या है कि ये देखो यहां पर इनिशियली आपके पास क्या था, before the change, before the change आपके पास यहां पर क्या था, यहां पर आपके पास था HCl और साथ में था NaOH, हाँ या ना। फाइनली क्या बन गया आफ्टर द चेंज, आपके पास आ गया NaCl जो कि सॉल्ट है, और साथ में क्या मिला, पानी जो कि H2O है, और क्या बना दिया, सॉल्ट का सॉल्यूशन बना दिया। यहां पर क्या था, इनिशियली सॉल्ट था, और इनिशियली पानी था। आपने यहाँ पर भी दो चीजों को मिलाया, यहाँ पर किसको मिलाया? सॉल्ट और पानी को मिलाया, लेकिन यहाँ पर फाइनली भी जो आपके पास आ रहा है वो भी क्या आ रहा है? सॉल्ट और पानी ही आ रहा है। क्या यहाँ पर किसी भी तरीके का रीअरेंजमेंट हुआ एटम्स का? नहीं। क्या यहाँ पर इनिशियली कुछ और था और फाइनली कुछ और नया चीज बना क्या? नहीं। लेकिन यहाँ पर इनिशियली कुछ और था, फाइनली आपके पास कुछ और आ रहा है। और जब भी ऐसा हो रहा होगा कि इनिशियली आपके पास कुछ और होगा, फाइनली कुछ और आ रहा होगा, इनिशियली उसका केमिकल कॉम्पोजिशन कुछ और होगा और फाइनली कुछ और आ रहा होगा, और वैसे चेंज को फिर अपन क्या कहेंगे? वैसे चेंज को केमिकल चेंज कहेंगे। और ये केमिकल चेंज के दौरान केमिकल कॉम्बिनेशन भी हो रहा है। कैसे? यहाँ पर पहले Na किसके साथ जुड़ा हुआ था? OH के साथ, लेकिन यहाँ पर Na किसके साथ जुड़ा हुआ है? Cl के साथ। यहाँ पर H किसके साथ जुड़ा हुआ था? Cl के साथ, लेकिन यहाँ पर H किसके साथ जुड़ा? OH के साथ, तब जाके वाटर का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पर केमिकल कॉम्बिनेशन हो रहा है। तो बड़ा ही सरल सा तरीका है केमिकल कॉम्बिनेशन को पहचानने का। आपको एक बार पता चल गया कि केमिकल कॉम्बिनेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। लेकिन अब सवाल उठता है, क्या ये केमिकल कॉम्बिनेशन जो हो रहे हैं, क्या ये आसानी से बिना किसी लॉ, बिना किसी नियम को फॉलो करते हुए हो रहे होंगे? तो इसका जवाब है नहीं। ये भी किसी ना किसी नियम को जरूर फॉलो कर रहे होंगे। बिना नियम के कुछ भी नहीं होता। नियम यहाँ पर कुछ ना कुछ होगा। तो आज के लेक्चर में उन्हीं नियम्स के बारे में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, उन्हीं लॉज के बारे में अपन पढ़ने जा रहे हैं। आगे देखो, ये एक सिंपल सा एक एनिमेशन है जहाँ पर यह दिखाया जा रहा है कि ये भी एक केमिकल कॉम्बिनेशन का ही एक एनिमेशन है, जहाँ पर क्या हो रहा है कि जो मीथेन है आपका वो ऑक्सीजन के साथ क्या कर रहा है, रिएक्ट कर रहा है, और रिएक्ट करने पर क्या बना रहा है, CO2 carbon dioxide plus water. यहाँ पर पहले कार्बन हाइड्रोजन के साथ जुड़ा हुआ था, बाद में कार्बन ऑक्सीजन के साथ जुड़ जाता है। यहाँ पर हाइड्रोजन पहले कार्बन के साथ जुड़ा हुआ था और बाद में जो आपके पास फाइनल रिजल्ट आता है उसमें भी वो हाइड्रोजन के साथ जुड़ जाता है। कौन? ऑक्सीजन। तो यहाँ पर भी ये किस चीज का एग्जाम्पल है? केमिकल कॉम्बिनेशन का एग्जाम्पल है। अब हम लोग जो लॉस पढ़ेंगे उसमें ये पढ़ेंगे कि ये केमिकल कॉम्बिनेशन जब होते हैं तो किस तरह से होते हैं, किन लॉस को फॉलो करते हैं और क्या-क्या नियम को मानना जरूरी होता है। आइए आगे बढ़ते हैं अपन लॉज के तरफ।
तो जो सबसे पहला लॉ आपके सामने आता है वो है laws of conservaion of mass. इसी को laws of indestructibility of matter भी कहते हैं। तो laws of law of conservation of mass क्या चीज को बताता है कि mass can neither be created nor be destroyed. Mass को आप ना ही क्रिएट कर सकते हैं और ना ही आप उसको नष्ट कर सकते हैं। मास हमेशा कंजर्व रहता है, मतलब जितना केमिकल कॉम्बिनेशन से पहले था उतना ही केमिकल कॉम्बिनेशन के बाद होता है। इसी को अपन दूसरे भाषा में लिखे, during any chemical reaction the sum of the total mass of the reactant and product before the reaction is same as that of the total mass of the product and the reactant after reaction. After reaction ये लिखना शायद हो सकता है भाई साहब भूल गए होंगे, कोई बात नहीं, मैं लिख देता हूँ आफ्टर रिएक्शन। अब सवाल उठता है इस लॉ को देने वाले महान साइंटिस्ट कौन थे? वो महान साइंटिस्ट थे एंटोइने लेवोइजे। एंटोइने लेवोइजियर ने इस लॉ को सबसे पहली बार दिया, और ये महान इसलिए थे, ये 14 साल के उम्र में टीचर बन गए थे, 17 साल के उम्र में प्रिंसिपल बन गए थे, और इनका आधा से अधिक जीवन, मतलब अपन आधा से अधिक क्या अपन बोल सकते हैं कि इनका संपूर्ण जीवन, इनका कंप्लीट लाइफ रिसर्च में ही गया है। और इनका जो रिसर्च था वो law of conservaion of mass के ऊपर था, और इन्होंने ये लॉ को दिया और क्या समझाने की कोशिश की कि मान लो आपके पास A plus B C बना रहा है, ये क्या है? ये एक केमिकल रिएक्शन है, ये एक केमिकल रिएक्शन है। तो बोला अगर कहीं पर केमिकल रिएक्शन हो रहा होगा, अगर कहीं पर केमिकल रिएक्शन हो रहा होगा तो इनिशियली आपके पास रिएक्टेंट का मास होगा, प्रोडक्ट तो जीरो होगा, मतलब एट टाइम जीरो जब रिएक्शन स्टार्ट भी नहीं हुआ है तो उस समय जो आपके पास पूरा मास होगा वो किसका होगा? रिएक्टेंट का होगा। तो यहाँ पर मान लीजिए t बराबर जीरो पे आपके पास मास A है, मास B है, लेकिन t बराबर t टाइम मान लेते हैं, ये t टाइम क्या है? ये फाइनल टाइम है जहाँ पर रिएक्शन क्या हो जा रहा है, जहाँ पर रिएक्शन क्या हो रहा है, स्टॉप हो जा रहा है। और यहाँ पर ये मास क्या हो गया होगा, कंज्यूम हो गया होगा, ये यूज हो गया होगा, मतलब ये मास यहाँ जीरो, यहाँ जीरो और यहाँ पर मास क्या बन जाएगा, मास ऑफ सी। तो बोलता है कि इस केमिकल रिएक्शन के दौरान जो मास ऑफ ए है प्लस मास ऑफ बी है वो मास ऑफ सी के बराबर होगा। और इससे एक रिजल्ट निकाल करके वो बताते हैं कि the mass of reactant, reactants लिखिएगा क्योंकि एक रिएक्टेंट तो है नहीं, एक से अधिक रिएक्टेंट है, is equals to mass of product.
लेकिन ये जो इक्वेशन लोग लिखते हैं और जो समझते हैं उनमें थोड़ा सा अंतर है। मैं इसको थोड़ा सा और एलोबरेट करना चाहूँगा, क्योंकि अगर आप ऐसा लिखते हैं mass of reactant is equals to mass of the product, हाँ ये सही है, लेकिन ये तब के लिए सही है जब रिएक्टेंट कंप्लीटली कंज्यूम्ड हो रहा होगा। कंडीशन आपको पता होना चाहिए, रिएक्टेंट कंप्लीटली कंज्यूम हो रहा होगा, कंप्लीटली कंज्यूम हो रहा होगा। अब कहने का मतलब क्या, ऐसा नहीं हो सकता कि कुछ रिएक्टेंट बच जाए। मान लो एक खत्म हो गया, बी मान लो खत्म हो गया और ए आपके पास ज्यादा था, तो बी तो खत्म हो गया, इसका यह मतलब थोड़ी कि ए भी खत्म हो गया, इसका कोई नेसेसरी कंडीशन थोड़ी है कि बी खत्म होगा तो ए को भी खत्म होना जरूरी है, ऐसा तो है नहीं। तो ऐसा भी हो सकता है बहुत बार कि कोई ना कोई एक रिएक्टेंट बच जाए, और जब बच जाएगा ना तब आपका ये जो लॉ है ये थोड़ा सा, ये जो लॉ के कारण जो आपने इस इक्वेशन को फॉर्म किया है, जनरली लोग ऐसा ही इक्वेशन लिखते हैं और जनरली ऐसे ही समझते हैं, तो हो सकता है वहाँ पर गलती होने का चांसेस बढ़ जाए। तो मैं इस इक्वेशन को कैसे लिखूँगा? मैं इस इक्वेशन को बड़ा ही आसानी से लिखूँगा कि mass of reactant plus mass of product before reaction, या बी आर लिख रहा हूँ, शॉर्ट फॉर्म में बी आर लिख रहा हूँ, बी आर का मतलब बिफोर रिएक्शन है, is equals to mass of reactant plus mass of product after reaction. मैं इसको इस तरीका से लिखता हूँ। ऐसा क्यों लिखता हूँ? ये एक सेफ्टी जोन है। मान लो रिएक्टेंट बच गया तो बिफोर आफ्टर रिएक्शन में भी रिएक्टेंट आ गया। हाँ, इनिशियली तो प्रोडक्ट का मास जीरो होगा, लेकिन फाइनली प्रोडक्ट का मास आ जाएगा। तो लास्ट में यहाँ पर गड़बड़ी होने का जो चांस है वो ना के बराबर हो जाता है। इसीलिए ऐसा ना लिखते हुए ऐसा समझे तो ज्यादा बेहतरीन होगा आपके लिए, कभी भी आप फंसोगे नहीं। अगर आपके सामने ऐसा आ गया कि, अ, देखो रिएक्टेंट का कुछ मास बच जा रहा है, तो ऐसे क्वेश्चन में हो सकता है आपको कोई फंसा दे और बोले यार तुम तो बोल रहे थे mass of reactant mass of product के बराबर होगा law of conservaion of mass में, और आप फंस गए। इसीलिए आप ऐसा मत बोलिएगा कि mass of reactant is equals to mass of product होगा। हाँ ये सही है, इसमें कोई दाग नहीं है, लेकिन ये तब जब रिएक्टेंट कंप्लीटली कंज्यूम हो रहा होगा किसी पर्टिकुलर रिएक्शन में तब। लेकिन ये हर जगह वैलिड है, ये जो मैंने आप ब्लैक रंग का बॉक्स में डाला है ये हर जगह वैलिड होता है, तो हमेशा आपको इसी चीज को इस्तेमाल करना है। तो आई होप आपको समझ में आ गया law of conservaion of mass क्या है और law of indestructibility of matter. Matter क्या है? matter वही तो है जिसके पास मास है। तो अगर मास कहीं पर नाश हो रहा है, मास का कहीं पर नाश हो रहा है, मास कहीं पर खत्म हो रहा है और मास को कहीं पर बनाया जा सकता है, इसका मतलब आप matter को भी बना सकते हैं। इसका मतलब कि matter का भी विनाश हो सकता है, लेकिन ऐसा संभव नहीं है, अभी तक तो संभव नहीं है।
लेकिन क्या रियली अभी तक कहीं पर भी ऐसा नहीं पॉसिबल है? तो ऐसा भी बात नहीं है। मैं अभी आगे चल करके आपको एक नोट पॉइंट बताऊँगा जहाँ पर मास भी डिस्ट्रक्ट हो रहा है, मास का भी विनाश हो रहा है। तो उससे पहले अपन कुछ सवाल की ओर आगे बढ़ेंगे ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियरेंस हो पाए, जो मैंने आपको इक्वेशन बताया। यहाँ पर क्या बोल रहा है इस सवाल में कि 50 gram of CaCO3 on decomposition gives 22 gram of CO2 and then find out the mass of CO। याद रखिएगा, जब भी some basic concept of chemistry या मोल कंसेप्ट का जब भी सवाल आए या रिएक्शन से रिलेटेड सवाल आए तो सबसे पहले आपको रिएक्शन लिखना जरूरी है, क्योंकि बिना रिएक्शन लिखे आप कोई भी काम नहीं कर सकते और खाली रिएक्शन लिखने से कुछ नहीं होने वाला है, साथ में बैलेंसिंग करना भी बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। तो आइए बात करें इस क्वेश्चन को किस तरीका से अपन आगे फॉरवर्ड करेंगे। तो यहाँ पर CaCO3 डिकम्पोज हो रहा है, मतलब आप इसको गर्म करेंगे और गर्म जब भी करेंगे ना कोई एक चीज को तो वो टूटेगा। अब किसमें टूटेगा, तो इसमें देखो कोई गैस उस निकलने वाला molecule नजर आ रहा है, तो हाँ इस CaCO3 में गैस नजर आ रहा है, वो कौन है, CO2। तो CO2 बगल में लिख दो और जो बचेगा बगल में उसको चिपका दो, तो ये हो गया CaO। तो ये हो गया आपका केमिकल रिएक्शन। आप बोलोगे सर आप बड़ा ही आसानी से रिएक्शन को लिख देते हो, तो आप भी लिख पाओगे जब मैं आपको टाइप्स ऑफ रिएक्शन सिखाऊंगा, मैकेनिज्म सिखाऊंगा। किसमें, लोग ऑर्गेनिक में तो खूब मैकेनिज्म पढ़े, लेकिन जब मैं पढ़ाऊंगा तो मैकेनिज्म ऑफ इनऑर्गेनिक भी आपको पढ़ाऊंगा और उसमें मैं आपको सिखाऊंगा कि रिएक्शन को किस तरीका से लिख सकते हैं। और उस क्लास के बाद आप कभी भी रिएक्शन लिखने में हेजिटेट नहीं करेंगे। जो आज तक आप रट्टा मारते हुए आ रहे हैं ना, वो सारा रट्टा मारना भूल जाओगे और हमेशा आप कॉन्सेप्ट से रिएक्शंस को लिखोगे। तो CaCO3 हीट करेंगे तो CaO plus CO2 बनेगा। अब सवाल उठता है इसको बैलेंस कर लिया जाए, तो ये ऑलरेडी ही बैलेंस्ड है। ध्यान से देखो, एक कैल्शियम, एक कैल्शियम, तीन ऑक्सीजन, तीन ऑक्सीजन, एक कार्बन, एक कार्बन। अब यहाँ पर लगाना है law of conservation of mass. क्यों बोला 50 gram of CaCO3 on decomposition gives 22 gram of CO2। ठीक है, तो आपके पास एट टी बराबर जीरो ये 50 ग्राम था और ना ही आपके पास CaO था ना ही CO2 था। लेकिन जब रिएक्शन कंप्लीट हुआ होगा, जब कभी भी कुछ नहीं दिया हुआ हो, यहाँ दो रिएक्टेंट तो है नहीं कि एक कम पड़ जाएगा और एक ज्यादा पड़ गया, तो जो कम पड़ गया वो खत्म हो गया पहले और फिर रिएक्शन आगे चल करके स्टॉप हो गया। तो यहाँ पर वो कंसेप्ट तो है ही नहीं। यहाँ इसका मतलब क्या, आपके पास एक ही रिएक्टेंट है तो वो तो अंत तक जाएगा, तो, तो अंत तक चलना ही पड़ेगा, क्योंकि उसके पास कोई बहाना नहीं होने वाला। अरे यार ये तो बगल वाला सो गया सर, हम कैसे काम करें, इसके पास कोई बहाना नहीं है, इस ये अकेला है तो इसको अकेला हमेशा आगे बढ़ते रहना पड़ेगा। इसका मतलब क्या है कि ये रिएक्शन एंड तक जाएगा और इसका 50 ग्राम पूरा का पूरा कंज्यूम होगा इस रिएक्शन में। तो यहाँ पर एट टी बराबर टी, और ये टी बराबर टी क्या है, जहाँ पर रिएक्शन क्या हो गया, स्टॉप।
ये 50 ग्राम जीरो बन जाएगा। और बोलता है जब ये रिएक्शन कंप्लीट होगा तो आपके पास क्या आएगा, 22 ग्राम CaO आएगा और CO2 आपका पता नहीं, उसी का मास आपको निकालना है, तो उसको अपन मान लेते हैं x। तो मैंने आपको जो बेसिक इक्वेशन बनाया था उसी को या, उसी को बार बार यूज करना, वो वाला मत करना, mass of reactant is equal to mass of product. हाँ वो बात अलग है कि यहाँ पर उस इक्वेशन का आप आराम से यूज कर सकते हैं, लेकिन आदत अच्छी चीजों का लगाओ ताकि आपसे गलती कभी भी हो ही ना। तो क्या लिख सकते हो, mass of reactant plus mass of product, क्या लिखोगे, before reaction is equals to mass of reactant plus mass of product after reaction. तो मास ऑफ रिएक्टेंट कितना है 50, मास ऑफ प्रोडक्ट क्या है 0, बगल वाले का भी 0, और mass of reactant after reaction क्या है 0, मास ऑफ प्रोडक्ट क्या है CaO का 22, CO2 का x, बाकी तो मैथमेटिक्स है, इतना कैलकुलेशन आप आसानी से कर लोगे, और x बराबर आपका क्या आ जाएगा 28 ग्राम। तो आइए देखते हैं इस ऑप्शन में 28 ग्राम, आइए देखते हैं इस क्वेश्चन में कौन सा ऑप्शन सही है, तो इसका ऑप्शन आपका डी सही है। ठीक है, इसका ऑप्शन आपका कौन सा सही है, डी सही है। डी कौन सा, 28 ग्राम। आइए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट नोट पॉइंट्स में। अब इस पूरे chemical, uh, law of conservaion of mass में जो अपन ने पढ़ा है उसमें कुछ नोट पॉइंट्स आएँगे। अब वो नोट पॉइंट्स क्या क्या है, सबसे पहला ये लॉ कहां पर लग सकता है, क्या ये सिर्फ केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन के केस में लग सकता है या और भी कहीं पर लग सकता है? तो यस, ये सिर्फ केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन के केस में नहीं लगेगा, इवन ये फिजिकल ट्रांसफॉर्मेशन के केस में भी ये वैलिड है। चाहे आप पानी को, अ, वाष्प में बदल रहे हो, चाहे आप पानी को, अ, वाटर वेपर में बदल रहे हो, उस केस में भी ये वैलिड है अगर, अ, अच्छा से आप इसको अप्लाई करते हैं तो। ठीक है, तो ये वहां पर भी एप्लीकेबल होगा। नेक्स्ट, ये कहां पर एप्लीकेबल नहीं है, तो ये न्यूक्लियर रिएक्शंस के केस में एप्लीकेबल नहीं है। बोलोगे सवाल क्यों, तो याद करो मैंने आपको कहा था कि मैं आपको एक ऐसा एग्जांपल बताऊंगा जहां पर मास का भी विनाश हो सकता है, मास का भी डिस्ट्रक्शन हो सकता है। तो वो कौन सा है, तो मास का डिस्ट्रक्शन हो सकता है न्यूक्लियर रिएक्शंस में। आप याद करो न्यूक्लियर रिएक्शंस में क्या होता है, न्यूक्लियर, न्यूक्लियर रिएक्शन में मास एनर्जी में कन्वर्ट होता है। मास एनर्जी में कैसे कन्वर्ट होता है, तो ये आइंस्टीन का बहुत ही बड़ा फेमस इक्वेशन है, E is equals to M C square। और E is equals to M C square में ये बताया जा रहा है कि अगर मास को अगर लाइट के स्पीड से फेंका जाए तो एनर्जी में कन्वर्ट हो सकता है। और कोई जरूरी नहीं है कि लाइट के स्पीड से ही फेंका जाए, बस ये एक संभावना व्यक्त कर रहा है कि हाँ मास को भी आप एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हो। और न्यूक्लियर रिएक्शन में ये चीज देखा गया है कि मास किसमें कन्वर्ट हो जा रहा है, एनर्जी में हो जा रहा है। आप देखो धीरे धीरे करके, जैसे एटम बम जो होता है, एटम बम किसके ऊपर बेस्ड है, यही न्यूक्लियर रिएक्शंस पे तो बेस्ड है।
और न्यूक्लियर रिएक्शंस इतने घातक होते हैं, इतने घातक होते हैं कि बता नहीं सकते, इतना विनाशकारी होता है। और वो इतना विनाशकारी क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पर मास एनर्जी में बदलता है। और जब भी मास एनर्जी में बदलेगा तो थोड़ा सा भी मास, थोड़ा सा भी मास अगर एनर्जी में तुम बदलते हो तो बहुत लार्ज अमाउंट में एनर्जी रिलीज होता है। और वो जो लार्ज अमाउंट में एनर्जी रिलीज होता है, that comes when mass converts into energy, and that will happen in case of nuclear reaction. इसीलिए जो एटम बॉम्ब होता है तुम देखना वो बहुत विनाश क्रिएट करता है, बहुत ज्यादा। आज सारे कंट्रीज के पास एटम बॉम्ब है, न्यूक्लियर बॉम्ब है। न्यूक्लियर बॉम्ब से क्यों लोग घबराते हैं? वो जानते हैं कि अगर एक जगह पर पड़ा तो पूरा स्टेट के चार पाँच स्टेट को वो एक साथ बर्बाद करने का क्षमता रखता है। और क्यों बर्बाद करने का क्षमता रखता है, उसके पीछे कारण क्या है? कि है तो वो छोटा सा, लेकिन तब भी वो बर्बादी पूरा जबरदस्त मचा सकता है। कारण सिर्फ एक ही है कि आप थोड़े से भी मास को अगर आप एनर्जी में कन्वर्ट करोगे तो याद रखिएगा लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी वहाँ पर रिलीज होता है। याद करो हिरोशिमा नागासाकी इन जापान, वहाँ पर एक एटम बम अमेरिका गया आया था, आज तक उसका असर देखने को मिल रहा है। कितना विनाशकारी था। कारण यही है कि अगर आप मास को एनर्जी में बदल लिए तो बहुत ज्यादा large amount of energy create कर सकते हो। और जहाँ पर मास एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा होगा, याद रखिएगा उस पर्टिकुलर केस में आप law of conservaion of mass नहीं लगा सकते हो, क्योंकि स्टार्टिंग में जितना आपके पास मास था वो लास्ट में उतना मास आपके पास नहीं बचेगा। तो आइए अपन बात करते हैं आगे। Next, the system must be close during the observation of gaseous reaction. अब आपने एक रिएक्शन कराया, रिएक्शन कराने पर आप आप बोलोगे कि sir mass of reactant plus mass of product before reaction will always be equals to the mass of reactant plus mass of product after reaction. अब यहाँ पर क्या होगा, ध्यान से देखिए। मान लीजिए यही जो आपने अभी रिएक्शन कराया C A C O three ये बना रहा है C A O plus C O two, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, C A C O three C A O plus C O two बना रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आप इसको ओपन कंटेनर में हीट कर रहे हैं सी ए सी ओ थ्री को, तो होगा क्या, सी ओ टू तो उड़ जाएगा, और आप जब आपके पास जो बचा आफ्टर रिएक्शन क्या बचेगा, सिर्फ सी ए ओ बचेगा। और जो आपके पास सिर्फ सी ए ओ बचा है तो आपको क्या लगेगा कि लिए तो 50 ग्राम थे इनिशियली, और फाइनली आपके पास क्या निकल करके आ रहा है, ओनली 22 ग्राम। यस और नो, ओनली 22 ग्राम ही निकल करके आ रहा है, बाकी 28 ग्राम कहाँ गया? तो जो कि आप कंटेनर को ओपन कर रखे थे, तो CO2 तो गैस है, उसका तो नेचर है क्या, उड़ने का, तो CO2 उड़ जाएगा। और जैसे ही उड़ जाएगा तो आपको लगेगा यहाँ तो law of conservation of mass valid ही नहीं है। तो इस बात का ध्यान रखना, अगर आप किसी रिएक्शन को करा रहे हैं और उसमें गैसियस रिएक्टेंट या फिर गैसियस प्रोडक्ट इन्वॉल्व हो रहा है तो आपको सिस्टम को बंद रखना जरूरी हो जाएगा, आपको बंद रखना ही पड़ेगा। आइए आगे बढ़ते हैं, किसकी ओर, law of definite proportion की ओर। कि law of definite proportion क्या होता है? Law of definite proportion Joseph Proust के द्वारा दिया गया था।
अब दिखने में देख रहे हो बहुत ही महान साइंटिस्ट है भाई। अब इन्होंने क्या कहा अपने लॉ में, इन्होंने कहा कि कोई भी केमिकल compound, दुनिया का कोई भी केमिकल compound जिस element के एटम से बना हुआ है, फिर से मैं बोल रहा हूं, दुनिया का कोई भी केमिकल compound जिस element के एटम से बना हुआ है वो हमेशा उसी element के एटम से ही बनेगा, और साथ में, और साथ में उनका जो मास का रेशियो होगा वो हमेशा फिक्स्ड होगा। मतलब नहीं है कि आप कहां से उसको ला रहे हो, किस तरीके से बना रहे हो, बस जो फाइनल प्रोडक्ट जो बन रहा है अगर वो सेम है तो हमेशा उसका जो रेशियो आएगा किसका, उन element के एटम्स का एटॉमिक मासेस का, वो हमेशा फिक्स्ड रेशियो में ही होगा। इसको अपन एक एग्जांपल के थ्रू समझ सकते हैं। जैसे कि आप यहां पर देख रहे हो H2 plus O2 बना रहा है H2O। आप इसको बैलेंस करना चाहे तो कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं बना क्या, आप बोलोगे सर पानी, H2O। अब अगर ये H2O बन रहा है तो हमेशा याद रखना ये केमिकल compound है, और ये जो केमिकल compound है ये जब भी बनेगा तो हमेशा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के कॉम्बिनेशन से ही बनेगा। पहली बात ये लॉ ये बात कहता है। दूसरा कि इनका जो मासेस का रेशियो होगा, मान लो यहां पर हाइड्रोजन है तो इसका मास कितना हो जाएगा, एक हाइड्रोजन का मास वन, दो का कितना हो जाएगा दो, और ऑक्सीजन का कितना होता है सिक्सटीन। इसका रेशियो हमेशा टू इज टू सिक्सटीन, मतलब आप चाहो तो और इसको सिंपल कर सकते हो one is to eight. Is it clear? देखो इसलिए यहां पर भी वन इज टू एट मैंने लिखा है। तो two to sixteen, one is to eight, तो यह हमेशा सिंपल होल नंबर रेशियो को ही बियर करेगा। होल नंबर रेशियो, इस टर्म को अच्छा से पकड़ना। तो यहां पर भी वही लिखा हुआ है, a chemical compound is always found to be made up of same elements which combines together in a fixed ratio by the respective masses and irrespective of its source or the method of preparation. अब बोलोगे सर ठीक है, आपने H2 plus O2 बनाया, H2 plus O2 को रिएक्ट कराया और H2O बना दिया, और यहां पर रेशियो वन इज टू एट आ रहा है। हम नहीं, हम इस तरीका से नहीं रिएक्शन कराएंगे, हम रिएक्शन को कुछ अलग तरीका से कराएंगे। हम क्या करते हैं कि एसिड ले लेते हैं HCl और साथ में ले लेते हैं NaOH। अब हम चेक करते हैं कि यहां पर जो बनेगा, क्या जो H2O बन रहा है उसमें भी एटॉमिक मासेस फिक्स्ड है। देखो मेथड ऑफ प्रिपरेशन हमने बदल दिया, क्या बनेगा NaCl प्लस H2O। यहां पर भी देख लो टू इज टू सिक्सटीन कन्वर्ट करो सिंपल में, वन इज टू एट आएगा। यहां पर भी रेशियो सिंपल आ रहा है और वही आ रहा है, जबकि आपने यहां मेथड ऑफ प्रिपरेशन को क्या किया, एमओपी को बदल दिया है, मेथड ऑफ प्रिपरेशन को चेंज कर दिया है। तो आप देखें ना मेथड ऑफ प्रिपरेशन का कोई इफेक्ट नहीं पड़ा। हाँ, अब बोलोगे सर सोर्स, ठीक है, तुम जो पानी पी रहे हो तुम चाहे उसे समुद्र से उठा के ले आओ, चाहे तुम उसे नदी से उठा के ले आओ, चाहे तुम उसे झरना से उठा करके ले आओ, चाहे तुम कहीं से भी उठा करके ले आओ पानी, हमेशा पानी जो होगा वो H2O ही होगा, कभी भी H3O नहीं होने वाला। अगर आप पानी बोल रहे हो, अभी आप वाटर के बारे में बात कर रहे हो, तो वो हमेशा H2O ही होगा, वो हमेशा उसी रेशियो में ही जुड़ेगा और हमेशा वही element के एटम्स ही जुड़ेंगे। ये तीनों बात सत्य है, असत्य नहीं, सत्य है। अब सवाल आ रहा होगा सर जोसेफ प्राउस्ट के दिमाग में ये कहानी कहां से बना? तो जोसेफ प्राउस्ट जो थे वो एंटोइन लेवोइजर के स्टूडेंट थे। अब जो कि ये पीएचडी कर रहे थे एंटोइन लेवोइजर के अंदर में, तो एंटोइन लेवोइजर ने इन्हें एक एक्सपेरिमेंट दे दिया, बोला कि आपको क्या करना है, हजार दो हजार रिएक्शंस को कराना है और कराने के बाद आपको ऑब्जर्वेशन लेना है। तो वहां पर उन्होंने ऑब्जर्वेशन ले रहा था जब ये, तो देख रहे थे कि the mass of the reactant and the mass of the products are coming same always. अब बहुत सारा हजार दो हजार रिएक्शंस वो लिखे जा रहे हैं, एक्सपेरिमेंट्स का ऑब्जर्वेशन किए जा रहे हैं, और उतना ऑब्जर्वेशन लेने के बाद भाई अब ये भी तो पीएचडी कर रहे थे तो इनके पास भी दिमाग का कमी तो था नहीं, और थे एंटोइने के स्टूडेंट। तो अब बताओ ये एक लॉ तो इनके मास्टर साहब दे ही दिए थे, इनके प्रोफेसर तो दे ही दिए थे, और एक लॉ लॉ ये वहीं से निकाले थे, और उस लॉ का नाम था law of definite proportion. अब इनके दिमाग में कहां से है सुनना, वो 2000, 3000, 4000 रिएक्शंस को लिखे जा रहे हैं, लिखे जा रहे हैं, ऑब्जर्वेशन लिए जा रहे हैं, और उन ऑब्जर्वेशंस को ले जाके वो अपने प्रोफेसर साहब को दे दिए। प्रोफेसर साहब ने क्या किया, कौन से प्रोफेसर, एंटोइन लेवोइजियर, उन्होंने क्या किया, उन्होंने उस रिएक्शन को जब कंक्लूजन, उन, उन ऑब्जर्वेशंस का कंक्लूजन लिया तो उनको एक बात समझ में आई कि जो मास ऑफ रिएक्टेंट है वो मास ऑफ प्रोडक्ट के बराबर है अगर रिएक्टेंट कंप्लीटली कंज्यूम हो रहा है तो, और अगर कंप्लीटली कंज्यूम नहीं हो रहा है तो mass of reactant plus mass of product before reaction will always equal to the mass of reactant plus mass of product after reaction, except nuclear reactions. ठीक, अब उन्होंने ये बातें बता दी और एक लॉ दे दिया, law of conservation of mass, और वो उसी में खुश थे। जोसेफ प्राउस्ट बोले कि मेहनत तो हमने किया, नाम किसका हो रहा है, एंटोइने सर का, ठीक है बढ़िया बात है भाई, टीचर है तो गुरु दक्षिणा देना तो बनता है। लेकिन एक ऑब्जर्वेशन एंटोइने खुद ले रहे थे वहां पर, और वो ऑब्जर्वेशन अपने सर को नहीं बताया। वो ऑब्जर्वेशन क्या ले रहे थे कि जब 2000 रिएक्शंस कराएं तो वो एक चीज देखे कि H2O बहुत मेथड से बनाए होंगे, ऐसा तो है नहीं कि एक सिम एक ही मेथड लगाए और उसी से रिएक्टेंट और प्रोडक्ट का इस्तेमाल, सॉरी रिएक्टेंट्स का इस्तेमाल करके प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर दिया, ऐसा तो होगा नहीं। H2O अगर बन रहा होगा उतने सारे रिएक्शन में तो बहुत सारे मेथड्स आए होंगे, बहुत सारे अलग तरीका आए होंगे। तो वहां पर उन्होंने देखा कि भले मैं तरीका बदल रहा हूं, अगर मेरा मनसा, मेरा बनाने का जो चीज है, मेरा जो एम है, अगर वो सेम है तो वो जो बनेगा compound वो हमेशा उन्हीं एलिमेंट्स के कॉम्बिनेशन से बनेगा।
और साथ ही साथ उनका जो रेशियो होगा एटॉमिक मास का वो भी फिक्स्ड होगा। तो ये वहीं से अपना law of definite proportion बाद में पेश करते हैं सभी के सामने। तो ये था law of definite proportion. आइए बात करते हैं इनके नोट के ऊपर। अब सवाल उठता है कि ये लॉ कहां पर बेहतरीन तरीका से लग सकता है और कहां नहीं। याद करो law of conservaion of mass कहां नहीं लग सकता, वो न्यूक्लियर रिएक्शंस के केस में वो फेल हो जाता है, वहां पर law of conservaion of mass को आप नहीं लगा सकते। तो उसी तरीका से law of definite proportion को आप कहां नहीं लगा सकते, नॉन स्टोकियोमेट्रिक कंपाउंड्स के केस में नहीं लगा सकते। अब सवाल उठता है सर ये नाम ही हम पहली बार सुन रहे हैं, नॉन स्टोइकियोमेट्रिक कंपाउंड्स क्या होता है? तो नॉन स्टोइकियोमेट्रिक कंपाउंड्स किसको कहते हैं? जैसे F E zero, F E zero point nine three O, F E zero point nine three O. अब ये देख करके आप थोड़ा सा आश्चर्यचकित हो रहे होंगे कि sir F, F E zero point nine three O लिख रहे हैं, ऐसा तो मैंने आज तक कोई compound ही नहीं देखा है। हाँ बेटा, अभी तक आपने नहीं देखा है, लेकिन ज-, ज-, जैसे जैसे अभी आप आगे बढ़ोगे, और मैं एक तरफ solid स्टेट तो पढ़ा ही रहा हूँ यूट्यूब पर, तो आ, अगर आप उसको देखोगे तो वहां पर भी जब हम लोग नॉन स्टोकियोमेट्रिक कंपाउंड्स पढ़ेंगे तो ये सारे आएंगे, और इनके पीछे रीजन भी आपको पता चलेगा कि ये compound ऐसे क्यों एग्जिस्ट करते हैं solid स्टेट में। और अगर बेहतरीन असिस्टेंस चाहिए तो ऑब्वियस सी बात है आप हमारे साथ ऐप में हमारे जरूर जुड़े और लाभ अधिक से अधिक उठाए, क्योंकि मैंने आपको पहले भी कह दिया है इतना सस्ता, इतना सस्ता, इतना सस्ता, इतना affordable price पे मैं हम लोग इन चीजों को लेकर के आएंगे, सारे कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करेंगे फुल असिस्टेंस के साथ, पेरेंटल केयर के साथ, कि आपको लगेगा ही नहीं, थोड़ी सी भी कमी नहीं होगी कि आप घर बैठ करके तैयारी कर रहे हो। Is it clear? तो आप वहां पर जरूर ज्वाइन करें और चीजों का लाभ उठाएं। तो वहां पर आपको ये चीज समझ में आ जाएगा कि F E zero point nine three O कैसे बना, क्यों बना। अब सवाल उठता है इनके लिए क्यों नहीं एप्लीकेबल है। इन्होंने कहा सिंपल होल नंबर रेशियो। अब भाई सिंपल होल नंबर तो आ ही नहीं रहा यहाँ, यहाँ क्या रहा zero point nine three is to one का रेशियो आ रहा है, तो यहां पर तो ये एप्लीकेबल है ही नहीं। तो याद रखिएगा law of definite proportion कहां नहीं एप्लीकेबल है। पहला नॉन स्टोकियोमेट्रिक कंपाउंड्स के केस में ये एप्लीकेबल नहीं होता है। दूसरा, it does not holds good for the isotopes. For example, अब ये है एच टू ओ, अब ये है डी टू ओ, इसको अपन कहते हैं हैवी वाटर और ये भी है वाटर। अब आप यहां पर अगर रेशियो निकालोगे तो यहां पर रेशियो आएगा वन इज टू एट, और यहां पर निकालोगे तो ये हो जाएगा फोर इज टू सिक्सटीन, मतलब वन इज टू फोर। अब देखो यहां रेशियो गड़बड़ा गया, जबकि रेशियो क्या आना चाहिए था, है तो वाटर, तो रेशियो तो सेम आना चाहिए था। तो यहां पर भी ये लॉ होल्ड नहीं करता है। जब कभी भी आप एक ही टाइप का compound बनाने का कोशिश करोगे और element सेम है element तो है हाइड्रोजन, लेकिन अगर आप उनका आइसोटोप्स का इस्तेमाल करोगे तो वहाँ पर भी ये लॉ होल्ड नहीं करेगा। तो आपको ये सारे पॉइंट्स पता होना चाहिए। सबको ये तो पता होता है कि लॉ क्या होता है, लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि लॉ कहाँ पर लगेगा और कहाँ पर नहीं लगेगा। तब वो आपका क्लैरिटी ऑफ कंसेप्ट को बताता है कि आपका कॉन्सेप्ट कितना क्लियर है। आइए देखते हैं next, this law gives the concept of limiting reagent, और यही लॉ लिमिटिंग रिएजेंट के बारे में भी बतलाता है। अब सवाल उठता है सर लिमिटिंग रिएजेंट क्या है? फॉर एग्जाम्पल आपके पास ए है और बी है और वो बना रहा है सी। आपको बोला गया कि आपके पास ए 10 ग्राम है, बी 30 ग्राम है और उसके कारण मान लो सी कुछ भी बन रहा होगा। तो उससे पहले आपको यह बता दिया जाए कि इस रिएक्शन को होने के लिए हमको ए मिनिमम कितना चाहिए, मिनिमम 5 ग्राम चाहिए, बी मिनिमम कितना चाहिए, मिनिमम 10 ग्राम चाहिए, तो सी कितना बनेगा, 15 ग्राम बनेगा। तो आप अगर यहाँ पर इस चीज को देखें तो 10 ग्राम कितना के साथ रिएक्ट करेगा, 20 ग्राम के साथ, और बाकी 10 ग्राम क्या हो गया, ये लेफ्ट हो गया, और जो यहाँ पर बनेगा वो क्या बनेगा, 30 ग्राम, 30 ग्राम सी बनेगा। तो यहाँ पर ये जो 10 ग्राम बचा, इसके बारे में कंसेप्ट कहाँ से आएगा, इसके बारे में concept law of definite proportion से आएगा। अब बोलोगे सर कैसे? फॉर एग्जाम्पल H2O मतलब वाटर बनाने के लिए हाइड्रोजन हमको कितना चाहिए, 1 ग्राम, और उसके रिस्पेक्ट में ऑक्सीजन कितना चाहिए, 8। 1 ग्राम हाइड्रोजन चाहिए और 8 ग्राम क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए उसके रिस्पेक्ट में। तो अगर आपको मान लीजिए मैं बोलूं कि हाइड्रोजन आपके पास 4 ग्राम है और ऑक्सीजन आपके पास 40 ग्राम है, तो आप आराम से बता देंगे कि लिमिटिंग रिएजेंट कौन होगा। लिमिटिंग रिएजेंट वो रिएजेंट होता है जो किसी भी रिएक्शन को स्टॉप करने में रिस्पॉन्सिबल होता है। किसी भी रिएक्शन को, रिएक्शन कब स्टॉप हो जाएगा, जब आपका रिएक्टेंट खत्म हो जाएगा। क्योंकि रिएक्टेंट में जब दो प्रोडक्ट, दो रिएक्टेंट आपस में रिएक्ट करके एक प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर रहे हो, तो जब दो रिएक्टेंट आपस में रिएक्ट कर रहे हो और उन दोनों रिएक्टेंट में से कोई भी एक रिएक्टेंट खत्म हो जाए, एक रिएक्टेंट पहले ही खत्म हो जाए, तो क्या होगा, एक रिएक्टेंट के रहने से भी क्या रिएक्शन आगे बढ़ेगा? तो इसका जवाब होगा नहीं, नहीं बढ़ेगा। तो जो रिएक्टेंट खत्म हो गया वो रिएक्टेंट क्या कहलाता है, लिमिटिंग रिएजेंट। कारण उसी के खत्म होने पर रिएक्शन स्टॉप हुआ, रिएक्शन का लिमिट तय हो गया कि ये रिएक्शन इतना दूर जाकर के स्टॉप हो जाता है। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आप आराम से बता सकते हैं, कारण आपको पता है 1 ग्राम को कितना चाहिए, 8। और ये आपको कैसे पता चला, ये पता चला law of definite proportion से, एलडीपी से। ये शॉर्ट में मैं लिख रहा हूं, इस एग्जाम में मत लिखना बेटा। तो यहाँ से आपको पता चल गया 1 ग्राम को 8 ग्राम चाहिए, तो 4 ग्राम को कितना चाहिए, बत्तीस ग्राम। मतलब चार ग्राम तब तक रिएक्ट करेगा बत्तीस ग्राम ऑक्सीजन के साथ, और जैसे ही बत्तीस ग्राम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट किया चार ग्राम, चार ग्राम हाइड्रोजन खत्म हो जाएगा। और चार ग्राम अगर हाइड्रोजन खत्म हो गया, हाँ आपके पास ऑक्सीजन अभी भी मौजूद है, लेकिन वो ऑक्सीजन कोई काम का नहीं, क्योंकि वो प्रोडक्ट अकेला तो बना ही नहीं सकता, उसको हाइड्रोजन की जरूरत होगी और हाइड्रोजन खत्म हो गया है। इसका मतलब यहाँ पर लिमिटिंग रिएजेंट कौन है? यहाँ पर लिमिटिंग रिएजेंट एलआर कौन है आपका? हाइड्रोजन है। तो इसके बारे में भी कॉन्सेप्ट कहाँ से ओरिजिनेट होता है आप पढ़ेंगे आगे चल करके। आप अगर n.c.e.r.t का रीडिंग मारेंगे तो वहां पर आपको लिमिटिंग रिएजेंट मिला होगा, लेकिन आप कभी सोच नहीं पाए होंगे कि ये लिमिटिंग रिएजेंट का कंसेप्ट कहाँ से डेवलप हुआ। तो लिमिटिंग रिएजेंट का concept law of definite proportion से डेवलप होता है। तो खाली साइंस को ऐसे मत पढ़ो यार कि हाँ ये ये स्टेप हुआ, फिर ये स्टेप हो गया, बस पढ़ लिए और जान लिए। या कभी भी किसी चीज को पढ़ो तो पढ़ने का एक तरीका होता है, और वो तरीका क्या है, आप उसको पहले समझो वो है क्या, फिर समझो कहाँ लगा सकते हैं, फिर समझो कहाँ नहीं लगा सकते हैं, और उसको पढ़ने से और क्या-क्या चीज फर्दर आप पता कर सकते हैं। जैसे law of conservation of mass से आप क्या समझे कि मास कभी भी बन भी नहीं सकता, कहीं बिखर भी नहीं सकता, विनाश भी उसका नहीं हो सकता। हमने ये भी पढ़ा कि कहां पर इसको लगा सकते हैं, कहां पर नहीं लगा सकते, और कहां कहां पर नहीं लगा सकते, सब कुछ पढ़ा। और उसके बाद उसका यूज क्या हुआ, उसका यूज कहां पर कौन इस्तेमाल किया, उसका कहीं ना कहीं तो उपयोग हुआ होगा, और उस एक्सपेरिमेंट का इस्तेमाल जोसेफ प्राउस्ट करता अपना law of definite proportion. तो law of definite proportion में, में आपने समझा कि कहां कहां यूज होता, कहां नहीं होता, और इसका मेन मुद्दा क्या था, इसको क्यों पढ़ा गया, इससे क्या चीज सीखने को मिलता। तो इससे लिमिटिंग रिएजेंट का कॉन्सेप्ट सीखने को अपने को मिलता। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल, For 150 gram sample of glucose, there is 60 gram of carbon. How many grams of carbons are there for 300 gram of sample of glucose? The formula of the glucose is C6H12O6. अब आपने law of definite proportion पढ़ा। Law of definite proportion पढ़ करके आपको एक बात तो समझ में आ गया होगा कि अगर आपके पास मान लो हजार ग्राम किसी चीज का है तो उसमें भी जो रेशियो आ रहा होगा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का वही आ रहा होगा। और अगर एक लाख ग्राम या एक लाख केजी किसी चीज का है, कोई सब्सटेंस आपके पास मौजूद है, तो उसको उस वो जिस compound से बना होगा उस compound में जो element प्रेजेंट होंगे जिससे वो compound बना है, उन element का एटॉमिक मास का रेशियो वहां पर भी फिक्स ही होगा, वही आएगा जो हजार ग्राम के लिए आ रहा होगा, वही एक लाख ग्राम के लिए भी वही आ रहा होगा। तो यहां पर भी वही कंसेप्ट को लगाएंगे और सवाल को चुटकियों में बना देंगे तो law of definite proportion से आपको तुरंत पता चल जाएगा। अगर डेढ़ सौ ग्राम में साठ ग्राम है, सोचो रेशियो तो वही रहने वाला है ना, डेढ़ सौ ग्राम में साठ ग्राम है तो एक ग्राम में कितना रहेगा, साठ बाई डेढ़ सौ, और तीन सौ ग्राम में कितना रहने वाला है, साठ बाई डेढ़ सौ इंटू 120 ग्राम। तो option D is the correct option. देख रहे हो कितना आसानी से आप सवाल को बना दे रहे हो अगर लॉ को आप अच्छा से समझते हो तो, और लॉ को नहीं समझे तब तो फिर दिक्कत की बात है। और मैंने ये रेशियो को क्यों मेंटेन रखा कि अगर 60 ग्राम है 150 में तो 300 में उसके रिस्पेक्ट में ही तो बढ़ेगा, क्योंकि रेशियो तो उसको मेंटेन रखना है। इसीलिए मैंने इसको यूनिटरी मेथड हम यहाँ पर आराम से लगा सकते हैं, वो उसी, उसी रिस्पेक्ट में बढ़ेगा। जैसे 150 में 60 है तो 300 में कितना होना चाहिए, 120। आप ऐसे भी दो झटके में जवाब दे सकते हो, इतना लंबा नहीं भी जाना चाहते हो तो। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अपन law of multiple proportion के ऊपर। law of multiple proportion किसने दिया था भाई? बहुत ही महान साइंटिस्ट है डाल्टन। डाल्टन ने law of multiple proportion दिया। अब law of multiple proportion का सोच इनके पास कहां से आया? Law of definite proportion से आया। अब law of definite proportion को देखा और law of definite proportion में इन्होंने एक चीज को ऑब्जर्व किया कि किसी भी compound को अगर आप देखते हो तो किसी ना किसी फिक्स्ड element से बने हुए होंगे और उन फिक्स्ड element का जो एटॉमिक मासेस का रेशियो होगा वो भी फिक्स्ड होगा। अब उसको तो ये ऑब्जर्व कर ही रहे थे, तो देखते ही देखते इन्होंने एक अपना भी लॉ दे दिया, that is law of multiple proportion. अब इन्होंने इस लॉ में क्या बोला, पहले आप इंग्लिश में देखते हैं अपन क्या स्टेटमेंट लिखा हुआ, फिर इसको अपन और अच्छा इलाबोरेट करेंगे। When two element combines to form two और मोर देन टू compounds, फिर से मैं बोल रहा हूं when two elements, सिर्फ दो ही element, जबकि law of definite proportion क्या कह रहा था, दो element मिलकर के एक compound बनाएगा, उसमें उनका रेशियो फिक्स रहेगा। और ये क्या बोलता है, वही दो element, कोई जरूरी नहीं है कि एक compound बना रहा हो, वही दो element मिलकर के एक से अधिक compound भी बना सकता है। और अगर बना रहा होगा then the masses of one of the element which combines with the fixed mass of the other element bears a simple whole number ratio of their atomic masses. इसको एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। ये स्टेटमेंट बड़ा डिफिकल्ट लगता है बच्चों को कि सर ये पूरा स्टेटमेंट इतना हौच पौच सा है। देखो इसको सिंपल भाषा में कैसे समझेंगे। जैसे कार्बन और ऑक्सीजन, ये दो element है, ये दो element आपस में जुड़ेंगे तो क्या बनाएंगे, compound बनाएंगे, या अपन कह सकते हैं compound का छोटा फॉर्म molecule बनाएंगे। हम लोग एक ही molecule को ऑब्जर्वेशन में ले रहे हैं, तो वो जो molecule बनेगा या वो जो compound बनेगा, कोई जरूरी नहीं एक molecule बन रहा वहां एक molecule बनाना पॉसिबल है नहीं, क्योंकि आप रिएक्शन एक एक एटम को लेकर तो कराओगे नहीं, एक से अधिक molecule बन रहा होगा, इसलिए यहाँ पर जो टर्म्स इस्तेमाल किया गया वो compound का किया गया। तो यहाँ पर ये जो molecule बन रहा है, हम एक ही molecule को लेकर के ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं, एक बना सीओ और दूसरा बना CO2। ये दोनों मॉलिक्यूल्स अलग-अलग है, लेकिन दोनों बने हुए किससे हैं, एक ही element से बने, सॉरी दो element के कॉम्बिनेशन से बने हुए। वो दो element कौन है, कार्बन एंड ऑक्सीजन। होता क्या है, यहां पर जब कार्बन एक ऑक्सीजन के साथ मिला तो क्या बना दिया, कार्बन मोनोऑक्साइड बना दिया। यहां पर एक कार्बन दो ऑक्सीजन के साथ मिला तो कार्बन डाइऑक्साइड बना दिया। तो इन्होंने कहा कि यहां पर किसी एक element का मास फिक्स्ड होगा, इन्होंने एक पॉइंट रखा, किसी एक element का मास, मास क्या होगा, फिक्स्ड होगा, फिक्स्ड मास होना चाहिए किसी एक element का, और वो फिक्स्ड मास किसी जो दूसरा वाला element है, क्योंकि कोई भी compound को बनाने के लिए कम से कम दो element चाहिए, दो element चाहिए ना जी, तो उन दो एलिमेंट्स के लिए ही ये चीज, ये लॉ एप्लीकेबल है। ऐसा नहीं कि पाँच दस element मिला के एक compound बना दो वहाँ पर भी ये लॉ लगेगा, नहीं। बोलता है कि अगर किसी दो element से दो या दो से अधिक compound बन रहे होंगे, जैसे सी और ओ के मिलन से एक सीओ बन रहा है और एक CO2 बन रहा है, तो एक फिक्स्ड मास, एक तो मास, एक element का मास फिक्स्ड होगा और वो उस element का, वो फिक्स्ड element का जो मास होगा वो दूसरे element के डिफरेंट मासेस के साथ कंबाइन करेगा। कैसे? अब यहाँ पर ये एक कार्बन जिसका मास कितना है, 12 ग्राम, ये 12 ग्राम एक ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहा है, तो कितना एक ऑक्सीजन का मास है, 16 ग्राम। और यहाँ पर ये 12 ग्राम का कार्बन कितना के साथ रिएक्ट कर रहा है, 32 ग्राम्स के साथ रिएक्ट कर रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ दो एटम है ऑक्सीजन का, तो यहाँ पर बनता है CO2 और यहाँ पर बनता है सीओ। तो बोला अगर ये फिक्स्ड मास के साथ रिएक्ट कर रहा है, वो जो अदर element है, हाँ अदर element का मास अलग-अलग हो सकता है, तो वो जो मासेस अलग-अलग है, यहाँ पर कितना एक 16 है और दूसरा कितना 32, तो इनका जो रेशियो आएगा वो सिंपल होल नंबर रेशियो आएगा। वो क्या आएगा, सिंपल होल नंबर रेशियो, मतलब one is to two, one is to three, two is to three, one is to four, इस तरीका का आएगा। Is it clear? तो law of multiple proportion को मैं फिर से एक बार समझाता हूँ। जब कभी भी दो element हो, वो दो element मिलकर के molecule बनाएँगे, कोई जरूरी नहीं कि एक ही molecule बनाए, एक से अलग दूसरा molecule भी बना सकते हैं। तो अगर दो element मिलके दो मॉलिक्यूल्स बना रहे हैं और उन दो मॉलिक्यूल्स में दो कोई जरूरी नहीं, तीन भी बना सकते हैं, जैसे N H three, N two H four, ठीक है, एन टू एच सिक्स बना सकते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, जैसे यहाँ पर तीन molecule बन गया, लेकिन element यहाँ पर भी दो है, कौन, नाइट्रोजन एंड हाइड्रोजन। तो element हमेशा दो होना चाहिए, उनका जो प्रोडक्ट है वो एक से अधिक हो सकता है कि वहाँ पर एक तरह का, दो तरह का, तीन तरह का, चार तरह का भी आपका मॉलिक्यूल्स बन रहा होगा उन्हीं दो एलिमेंट्स के कॉम्बिनेशन से। तो बोलता है कि अगर किसी एक element का फिक्स्ड मास है और उस फिक्स्ड मास से जो बाकी जो दूसरा वाला element है वो जुड़ता है, तो हर एक compound में उस दूसरे वाले element का जो मास है, अगर आप उन सारे कंपाउंड्स में प्रेजेंट वो दूसरा वाला element का मास का रेशियो निकालोगे तो वो हमेशा सिंपल होल नंबर रेशियो में होगा। लेकिन कंडीशन क्या है, एक element का मास हमेशा फिक्स करना होगा, इवन वो अगर वेरी कर रहा है तो भी आपको वहाँ पर फिक्स करना पड़ेगा, तभी आप उसका रेशियो निकाल सकते हो और उसका रेशियो फिर क्या आएगा, सिंपल होल नंबर रेशियो आएगा। इनको प्रेरणा कहाँ से मिली, law of definite proportion से ही मिली है।
तो आइए इसको कुछ <clears throat> नोट पॉइंट्स देखते हैं, ये लॉ कहाँ लग सकता है कहाँ नहीं लग सकता। पहली बात, ये लॉ कभी भी आइसोटोप्स के केस में नहीं लग सकता है। ऑल्दो, ऑल्दो यहाँ पर एक फिक्स मास है, ये 16 ग्राम, ये भी 16 ग्राम, और यहाँ पर भी जो रेशियो आ रहा है वो सिंपल ही आ रहा है, देख लो दो, और यहाँ पर एक का दो तो दो का कितना हो जाएगा चार, रेशियो कितना आ रहा है वन इज टू टू का आ रहा है, सिंपल होल नंबर रेशियो आ रहा है। लेकिन ये आइसोटोप्स के लिए वैलिड नहीं है, क्योंकि यहाँ पर नंबर्स क्या है सेम, यहाँ भी एच दो है, यहाँ पर भी डी दो है, लेकिन यहाँ पर जो मासेस में डिफरेंस आ रहा है दूसरे वाले element का, वो उसके नंबर के कारण नहीं आ रहा है, वो उसके आइसोटोप के कारण आ रहा है। जबकि मल्टीपल प्रपोर्शन बोलता है कि मासेज का जो रेशियो बनेगा और वो जो मासेज का जो आप रेशियो निकाल रहे हो दूसरे वाले element का, वो किसके कारण डिफरेंसेस आना चाहिए, वो दूसरे वाले element के एटम के नंबर्स के कारण डिफरेंसेस होना चाहिए। जिसे सीओ में एक ओ था पहले, फिर CO2 में दो ओ हुआ, तो एक ओ होने के कारण उसमें 16 ग्राम आ रहा था और उसमें दो ओ होने के कारण 32 ग्राम आ रहा था। तो उसके नंबर्स में डिफरेंस होने के कारण मासेस में डिफरेंस आना चाहिए, ना कि आइसोटोप्स के कारण। तो ये लॉ यहाँ पर होल्ड नहीं करता। रट्टा नहीं मानना कि आइसोटोप्स में होल्ड नहीं करेगा, क्यों नहीं करेगा वो भी समझो, फील करो। आइए अपन बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। This gives the concept of variable valencies. कैसे? अब जब अगर वो कार्बन ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहा है और सीओ बना रहा है तो इसका वैलेंसी दो आ रहा है, और जब ये CO2 के साथ बना रहा है तो इसका वैलेंसी चार आ रहा है। इसका मतलब कि एक element एक ही वैलेंसी शो करे कोई जरूरी नहीं है, वो एक से अधिक वैलेंसी भी शो कर सकता है। तो इस लॉ को पढ़ने से एक कॉन्सेप्ट जो आप आगे पढ़ोगे कि बहुत सारे element वेरिएबल वैलेंसी शो करते हैं, तो ये वेरिएबल वैलेंसी का जो थिंकिंग पावर था, ये जो थॉट प्रोसेस था, वो कहाँ से डेवलप होता है? वो law of multiple proportion से डेवलप होता है। तो सोचो, आप सोचो some basic concept of chemistry कितना इंपॉर्टेंट है। आगे चल के आप वेरिएबल वैलेंसीज याद करते हो, लेकिन आपको पता ही नहीं होता ये वेरिएबल थॉट कहाँ से आया होगा। यही तो साइंस का ब्यूटी है। और धीरे धीरे क्या होता है, स्टूडेंट जब कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स का तैयारी करते हैं तो इस ब्यूटी को ही भूल जाते हैं, वो सिंपल रटने के ऊपर फोकस करने लगते हैं। तो आपको रट्टा नहीं मारना है, याद करना है, लेकिन फील करके कि वेरिएबल वैलेंसीज का कॉन्सेप्ट कहाँ से आया आपको पता होना चाहिए कि जब law of multiple proportion अपन ने पढ़ा था तो वहाँ से ये कंसेप्ट आता। पढ़े, पढ़ते सभी हैं, लेकिन आपको ये फील ऐसे आएगा। Is it clear? अब कहाँ नहीं एप्लीकेबल है? This law is also not holds good for non-stoichiometric compounds. कारण अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी मास फिक्स्ड है, पेन अलग ले लेते हैं ताकि आपको चीजें थोड़ी सी समझ में आए, है ना।
यहाँ पर देखो ये FeO है और यहाँ पर Fe 0.93O, ये नॉन स्टोकियोमेट्रिक कंपाउंड्स है। यहाँ पर भी दो एलिमेंट्स क्या कर रहे हैं, कंबाइन कर रहे हैं और दो कंपाउंड्स बना रहे हैं। मैं कहा कोई जरूरी नहीं दो बने, दो से अधिक भी बन सकते हैं law of multiple proportion में। मल्टीपल का मतलब दो नहीं होता है, दो से अधिक भी हो सकता है। तो यहाँ पर अब अगर, अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पर मास एक element का फिक्स्ड है, ये 16 ग्राम है, यहाँ पर, यहाँ पर भी ये 16 ग्राम है। लेकिन उसने एक बात कहा था कि जो रेशियो आएगा वो हमेशा सिंपल होल नंबर रेशियो में आएगा। किसका? वो दूसरा वाला element का। तो वो दूसरा वाला element कौन है? Fe है। यहाँ Fe 1 एटम है और यहाँ Fe 0.93 है। इसका मतलब जो इसका मास होगा वो हमेशा one is to zero point nine three के रेशियो में आएगा, और जो कि इसका ratio one is to zero point nine three के बेसिस में आ रहा है, इसका मतलब ये सिंपल होल नंबर रेशियो तो नहीं है। सिंपल होल नंबर रेशियो बेटा ये नहीं है, और जो कि ये सिंपल होल नंबर रेशियो नहीं है तो यहाँ पर भी law of multiple proportion applicable नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी सिलसिले में कुछ सवाल की ओर। आपने law of multiple proportion पढ़ा, law of multiple proportion क्या बताना चाहता वो भी आपने समझा, कहाँ पर लगेगा वो भी समझ में आया, कहाँ नहीं लगेगा वो भी समझ में आया, और इसका यूज क्या है वो भी आपको समझ में आ गया होगा। तो what is the ratio of the mass of the hydrogen in case of NH3 and N2H4। अब, अब अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें इस सवाल में, तो इस सवाल में बहुत ज्यादा दम नहीं है, आप तुरंत बना सकते हो। कैसे? आपको कैसे समझ में आ गया कि law of multiple proportion का बात है? law of multiple proportion क्या कहता है कि दो element दो से अधिक compound बनाने चाहिए। तो यहाँ पर दो ही element है। अब वो दो element कौन कौन है जल्दी से बताओ। एक है NH3 और दूसरा है N2H4। अब यहाँ पर दो element कौन है, एक है नाइट्रोजन और दूसरा है क्या है, हाइड्रोजन। इस compound में नाइट्रोजन का मास कितना है जल्दी से 14, और यहाँ पर हाइड्रोजन का कितना है 3, यहाँ पर कितना है 28 और यहाँ पर कितना है 4 ग्राम। लिखने की इच्छा लिखो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो यहाँ 14 ग्राम है या 28 ग्राम है या 3 ग्राम है या 4 ग्राम है, लेकिन आप ध्यान से देखो यहाँ पर किसी भी एक element, मतलब या तो नाइट्रोजन या तो हाइड्रोजन, इन दोनों में से किसी एक का भी मास फिक्स नहीं है। अब मास अगर फिक्स नहीं है तो क्या यहाँ law of multiple proportion लगेगा? तो हाँ लगेगा। अगर कहीं पर मास फिक्स नहीं होता है तो आपको मास को क्या करना पड़ेगा, फिक्स करना पड़ेगा। तो अपन क्या कर सकते हैं, मास को फिक्स कर सकते हैं। तो रेशियो आप कैसे कब निकालोगे, दूसरे वाले element का, जब आप मास को फिक्स कर दोगे। तो मास को फिक्स कैसे किया जाए, आप चाहे तो इसको 4 से मल्टीप्लाई करो, इसको 3 से। अगर आप इसको 4 से कर रहे हो तो इसके ऊपर वाला जो नाइट्रोजन का मास है उसको भी 4 से करना होगा, और अगर आप इसको 3 से कर रहे हो तो इसको भी 3 से करना होगा। उससे अच्छा है कि आप इसको 2 से कर दो मल्टीप्लाई और इसको भी 2 से कर दो। तो जैसे ही आप इसको 2 से करोगे यहाँ पर इसका मास क्या बन गया? 28 ग्राम, और यहाँ इसका मास क्या निकल के आ गया? 6 ग्राम। और ये बड़े ही आसानी से एक एक element का मास क्या हो गया? फिक्स। और वो element कौन है? नाइट्रोजन। तो जो आपको रेशियो निकालना है वो किसका निकालना होगा? हाइड्रोजन का निकालना होगा। और यही सवाल में बोला था, इसलिए मैंने नाइट्रोजन को फिक्स करना ज़्यादा सही समझा, और दूसरी बात आसान भी था, ठीक है। हाँ, लेकिन अगर सवाल में बोल देता नहीं हमको मास ऑफ़ नाइट्रोजन का रेशियो चाहिए, तो ठीक है, डिफिकल्टी आएगा, तो उस पर्टिकुलर केस में आप हाइड्रोजन को फिक्स करना और फिर मास ऑफ़ नाइट्रोजन का रेशियो आप आराम से निकाल सकते हैं। ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि हर जगह पे आप नाइट्रोजन को ही फिक्स करोगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, अगर आप रेशियो निकालोगे हाइड्रोजन का तो आपके पास क्या आएगा? Six gram is to four gram, और अगर आप इसको डिवाइड दोगे तो क्या आ जाएगा? थ्री इज टू टू का रेशियो आ गया। अब आप इसमें आंसर में चेक कर लीजिए कहाँ थ्री इज टू टू का रेशियो है, that is option number D. So option D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। What is the ratio of the mass of oxygen in case of NO, NO2 and N2O5? NO, NO2 और N2O5 के केस में आपको क्या निकालना? Ratio of the mass of oxygen. इसलिए सवाल को थोड़ा सा ध्यान से पढ़े और सवाल को ध्यान से पढ़ने के बाद ही सवाल को लगाए। <clears throat> इसका मतलब हमको फिक्स किसको करना पड़ेगा, जल्दी से बताइए, फिक्स किसको करना पड़ेगा? नाइट्रोजन को। क्यों? क्योंकि दिखने में ही लग रहा है कि नाइट्रोजन फिक्स नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर नंबर एक एक है, यहाँ दो है। तो सबसे पहले molecule को लिख लो सामने में एकदम फटाफट ऐसे <clears throat> लिख लिया आपने। अब यहाँ पर लिख लो नाइट्रोजन, <coughs> नाइट्रोजन, यहाँ लिख लो ऑक्सीजन, यहाँ नाइट्रोजन का मास आएगा चौदह, यहाँ ऑक्सीजन का मास आएगा सोलह, यहाँ नाइट्रोजन का मास आएगा चौदह, यहाँ ऑक्सीजन का मास आएगा थर्टी टू, यहाँ नाइट्रोजन का मास आएगा ट्वेंटी एट, यहाँ पर ऑक्सीजन का मास आएगा एट्टी। ठीक, सिक्सटीन इंटू फाइव एट्टी, कोई दिक्कत की बात थोड़ी है। अब आपको मास किसका फिक्स करना है? नाइट्रोजन का फिक्स करना है। तो यहाँ पर आप देखो ये चौदह, ये चौदह, ये ट्वेंटी एट, तो इसको अगर हम टू से मल्टीप्लाई कर दे, तो अगर इसको मल्टीप्लाई करो तो इसका भी मास को तो मल्टीप्लाई करोगे, और यहाँ पर भी अगर आप टू से मल्टीप्लाई करोगे तो इसका भी तो मास को करोगे, तो आपके पास ये जो मास आएगा वो क्या आएगा? ट्वेंटी एट, ये जो मास आएगा वो क्या आएगा? ट्वेंटी एट, ये जो मास आएगा ये क्या आएगा? थर्टी टू, ये जो मास आएगा ये क्या आएगा? सिक्सटी फोर, और यहाँ तो एट्टी ग्राम ऑलरेडी पहले से दिया हुआ है। तो यहाँ पर जैसे ही आपने टू से मल्टीप्लाई किया इसमें इसमें, तो अब आप देखो ध्यान से, तो आपको ध्यान से देखने को क्या मिलेगा, अब नाइट्रोजन का मास क्या हो चुका है? फिक्स। आपको कैसे समझ में आया कि नाइट्रोजन का ही मास को फिक्स करना है? क्वेश्चन में बता दिया, हिंट दे दिया। अब आपको क्या करना है? रेशियो निकालना है किसका? मास ऑफ ऑक्सीजन का। तो आपके पास मास ऑफ ऑक्सीजन पड़ा हुआ है, that is thirty two is to sixty four is to eighty. और ध्यान से देखो, गौर से देखो, सोलह के टेबल में सभी आ रहे हैं, तो सिक्सटीन के टेबल में जो कि सभी आ रहे हैं, तो ये two is to four is to five हो गया। आप इसको फर्दर और सिंप्लीफाई नहीं कर सकते हैं, तो आंसर चेक कर लेना, मैच कर लेना। मैच करने पर जो आंसर आएगा वो है option B, two is to four is to five.
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which of the following pair of substance illustrate the law of multiple proportion? अब आपको यहाँ पर पता करना है कि कौन सा सब्सटेंस multiple proportion को समझाने का काम कर रहा है, कौन सा दो पेयर्स, सॉरी दो नहीं एक पेयर, ठीक है, एक पेयर कौन सा multiple proportion को इलस्ट्रेट कर रहा है। तो आपको, आप इस क्वेश्चन को तभी बता पाएँगे जब आपको ये पता होगा कहाँ पर लगेगा कहाँ पर नहीं लगेगा। तो अगर कोई बच्चा अभी तुरंत तुरंत एग्जाम्पल देखा होगा तो तुरंत बता देगा option A is the correct answer. लेकिन आपको यह भी समझ में आना चाहिए ये बाकी तीनों क्यों नहीं कर रहे हैं। तो H two O D two O नहीं होगा, कारण, कारण पता होना चाहिए, रट्टा नहीं, नहीं होगा। आइसोटोप्स के लिए वैलिड नहीं है, क्यों नहीं है वो भी मैंने आपको समझा दिया। यहाँ पर रेशियो तो आ रहा सिंपल होल नंबर, लेकिन फिर भी वैलिड नहीं है। कारण क्या है? वो बोलता है कि जो रेशियो आना चाहिए सिंपल होल नंबर रेशियो का, वो किस कारण आना चाहिए, वो, वो मास के डिफरेंसेस किस कारण जनरेट होने चाहिए, वो मास के डिफरेंसेस उन्हीं एटम के नंबर के कारण होने चाहिए, ना कि आइसोटोप के कारण। यहाँ नंबर दोनों का तो सेम है, लेकिन जो जो रेशियोज आ रहे हैं वो डिफरेंट, वो simple whole number ratio bear कर रहे हैं, और उनका जो मासेस में डिफरेंस आ रहा है, यहाँ टू है यहाँ फोर है, वो किसके कारण आ रहा है, वो नंबर्स के कारण नहीं आ रहा, वो आइसोटोप्स होने के कारण आ रहा है। तो यहाँ पर ये कंसेप्ट नहीं लगेगा। नेक्स्ट NaCl और NaBr, इसमें फिक्स्ड किस कौन है, Na, ये दोनों 23, ये दोनों 23 दोनों, लेकिन इन दोनों का जो रेशियो आएगा वो fix simple whole number ratio में नहीं आएगा, क्योंकि ऑलरेडी क्लोरीन को ही देख के पता चल गया बेटा 35.5, मतलब फ्रैक्शन, और फ्रैक्शन में है नहीं लगने वाला है कंसेप्ट। यहाँ पर ये कितना आ गया, ये दोनों का मास मान लो फिक्स भी हो गया तो भी इस दोनों का ratio simple whole number ratio नहीं आएगा। कारण यह है 16 और यह है 17 इंटू टू थर्टी फोर, अगर रेशियो भी बनाओगे तो कितना हो जाएगा 8, नीचे आ जाएगा 17। तो क्या ये रेशियो सिंपल होल नंबर कहीं से भी नजर आ रहा है? तो ये भी simple whole number ratio, whole number ratio नजर नहीं आ रहा है, इसीलिए ये ऑप्शन भी सही नहीं है, ये ऑप्शन भी सही नहीं है, और सिर्फ ऑप्शन ए ही सही है। ठीक है, और इसका रेशियो कितना आएगा वो मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Gay Lussac law of combining volumes, यह है बहुत ही महान साइंटिस्ट गे लुसेक साहब। गे लुसेक साहब के दिमाग में ये Gay Lussac law of combining volumes आया कहां से? फिर से law of definite proportion, law of multiple proportion से नहीं आया, इनके दिमाग में भी law of definite proportion से ही आया। अब सवाल उठता है इनके दिमाग में law of definite proportion से क्यों आया? तो जब law of definite proportion को बताया गया था जोसेफ प्राउस्ट के द्वारा, तो उन्होंने बोला था एटॉमिक मासेस का रेशियो में बियर करेगा, लेकिन गैसेस के केस में मासेस का रेशियो निकालना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। तो गे लुसेक साहब को ये फीलिंग आया कि अगर हम गैसेस के केस में मासेस के जगह वॉल्यूम को अगर इस्तेमाल करें क्योंकि मास का मास कैलकुलेट करना बड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। तो अगर अपन वॉल्यूम का बात करें तो भी हम सही होंगे। और ये कंसेप्ट कहां से आया? जोसेफ प्राउस्ट के law of definite proportion से ही आया। और इन्होंने क्या कहा फिर? इन्होंने कहा according to this law gases reacts with each other, yes gases reacts with each other by their volume in a simple whole number ratio and if the product formed is also in gaseous state. इन्होंने कहा कि अगर रिएक्टेंट भी गैस हो, प्रोडक्ट भी गैस हो, तो वो आपस में रिएक्ट कर, करेंगे, सॉरी रिएक्टेंट और प्रोडक्ट नहीं रिएक्ट करेंगे। अगर एक से अधिक रिएक्टेंट आपस में रिएक्ट करके प्रोडक्ट बना रहे हो और अगर आपके पास सारे के सारे रिएक्टेंट गैसेस हैं और प्रोडक्ट भी गैसेस हैं, तो उनका जो रेशियो आएगा किसका, मास का नहीं वॉल्यूम का, वो हमेशा सिंपल होल नंबर रेशियो में ही आएगा। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल आपके पास है H two plus C L two gives two H C L. अब इन्होंने वॉल्यूम को कैसे समझाया? इन्होंने कहा इसका जो कोफिशिएंट है वन, वो इसके वन वॉल्यूम को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो आप इसको ऐसा लिख सकते हैं, ये एक वे ऑफ रिप्रेजेंटिंग है, इसको आप और भी अलग-अलग तरीका से लिख सकते हैं, आपकी इच्छा के ऊपर है। लेकिन इन्होंने जो बेसिक टेक्निक बताया था वो ऐसे बताया था, one volume reacts with one volume forms two volume, ठीक, one volume reacts with one volume forms two volume. तो इनका जो रेशियो आ रहा है वो क्या आ रहा है, one is to one is to two का आ रहा है, simple whole number ratio bear कर रहा है। लेकिन यहाँ कंडीशन क्या है, गैसेस होना चाहिए, कौन, दोनों रिएक्टेंट, और प्रोडक्ट भी क्या होना चाहिए, गैसेस। ऐसा नहीं कि कोई solid हो गया कोई liquid हो गया, ऐसा, ऐसे केसेस में law Gay Lussac law of combining volumes नहीं अप्लाइड है। रिएक्टेंट भी गैस में होना चाहिए, प्रोडक्ट भी गैस में ही होना चाहिए। अब इसको आप और भी तरीका से लिख सकते हैं, आपका मन करे ये टेन एम एल तो यहाँ पर भी टेन एम एल लिखो, और यहाँ पर आपको क्या लिखना पड़ेगा, ट्वेंटी एम एल। यहाँ पर वन लीटर लिखने का मन है, यहाँ भी वन लीटर लिखो, यहाँ पर आपको ट्वेंटी टू लीटर्स लिखने का काम होगा। यहाँ पर आपको जिस भी तरीका से लेने का मन है ले सकते हो। ये वन वॉल्यूम बस एक वे है रिप्रेजेंटिंग का, आप चाहो जो लीटर लेना चाहो वो लीटर ले लो। यहाँ सौ लीटर लोगे तो यहाँ भी सौ, यहाँ दो सौ लीटर, और कोई दिक्कत की बात नहीं है। Next, N two plus three H two gives two N H three. यहाँ पर देख लीजिए रिएक्टेंट भी गैसेस में, प्रोडक्ट भी गैसेस में, तभी Gay Lussac law of combining volumes को लगाना। और दूसरी बात और एक इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर प्रेशर एंड टेम्परेचर सेम होना चाहिए, फिक्स्ड होना चाहिए थ्रू आउट द रिएक्शन, ये नहीं क्या वेरी कर रहे हो। तो यहाँ पर भी क्या हो गया, इसका, इसका को, स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट क्या है, वन। तो यहाँ पर आप क्या लिख सकते हो, one volume reacts with three volume of hydrogen forms two volume of N H three.
ठीक, और देखना है रिएक्शन तो और देखो, two volumes of hydrogen reacts with one volume of oxygen forms two volume of H2O। अब बोलोगे सर यहाँ H2O liquid में है क्या? नहीं, यहाँ H2O gas में है, इसीलिए Gay Lussac law of combining volume applicable है। लेकिन अगर यहाँ गैस की जगह liquid होता तो आप Gay Lussac law of combining volumes का अप्लाई नहीं कर सकते हो। Is it clear बेटा? इसको और अच्छा से समझना है तो आइए थोड़ा सा डायग्राम का यूज करके आपको समझाया जाए। ये गैस है, ये गैस है, ये गैस है। आप देख लो यहाँ टू का मतलब क्या है, देखो टू वॉल्यूम्स किसके साथ रिएक्ट कर रहा है, वन वॉल्यूम। क्या बना रहा है, दो वॉल्यूम H2O gas का। अब यहाँ पर एक चीज नोटिस करने वाला, ऐसा नहीं है कि इसका ये जो वॉल्यूम है ना ये यहाँ पर बड़ा है, यहाँ पर इसका जो वॉल्यूम है ना वो छोटा है, हाइड्रोजन है, नहीं। गौर करने वाली बात क्या है, यहाँ पर इस, यहाँ पर दो वॉल्यूम है, लेकिन इस दो में अगर हम एक वॉल्यूम को कंपेयर करें इस O2 के साथ, सेम आएगा। यहाँ पर भी जो H2O का एक हम ले और इसको कंपेयर करें तो सेम आएगा। इसीलिए वो बात लिखना सत्य है कि two volume reacts with one volume produce two volume, क्या हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, क्या वाटर, गैस। H2O gas लिखना जरूरी है यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि जब भी H2O लिखते हैं ना, ज्यादा जन के, ज्यादातर लोगों के दिमाग में क्या जाता है, liquid का ही डायग्राम बनता है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर मैंने जी लिख दिया। तो ये मेन कंसेप्ट है, ये जो वॉल्यूम है ना, ये भी मतलब फील करो इस चीज को, ये सेम चीज को ये एक्सप्लेन करने का काम कर रहा है। इसीलिए यहाँ पर मैंने बोला यहाँ ट्वेंटी लोगे तो यहाँ टेन हो जाएगा और यहाँ ट्वेंटी बनेगा, ऐसा इसीलिए क्योंकि इन्होंने कहा कि जिस तरीका से एलिमेंट्स कंबाइन होते हैं fix ratio of their masses में, और अगर वही रिएक्शन गैसेस का हो रहा हो तो मास के जगह पे वॉल्यूम लेना ज्यादा सही रहेगा, क्योंकि आप आसानी से वॉल्यूम को कैलकुलेट कर सकते हैं, बस और कोई कारण नहीं था, इसीलिए इन्होंने वॉल्यूम को लेकर के एक अपना थियरी दे दिया। तो थोड़ा भी कोई चेंज कर लेता था उस समय उनका एक अपना लॉ बन जाता था। लेकिन इनका अगर आपको पता, आ, कोई पूछे कि इसका थॉट प्रोसेस कहाँ से आया, Gay Lussac law of combining volumes का, तो इसका thought process law of definite proportion से आया। तो सोचो law of definite proportion से कितनी चीजें निकल करके आ रही है, और law of definite proportion का सोच कहाँ से आया, लॉ ऑफ मास के एक्सपेरिमेंट के दौरान आया, ठीक है, उसके पीछे भी मैंने कारण आपको बता दिया था। तो ये था आपका concept, two volumes, one volume, two volumes. अब यहाँ देखो हंड्रेड एम एल, यहाँ फिफ्टी एम एल और यहाँ हंड्रेड एम एल ऑफ ऑक्सीजन बन रहा है। ये देखने में थोड़ा सा आपको खराब लग रहा होगा तो मैं यहाँ से इसको इरेज कर देता हूँ ताकि आपको चीजें क्लियर नजर आ जाए, ठीक है। तो यहाँ hundred M L reacts with fifty M L forms hundred M L, ठीक है। तो यहाँ पर जो वन वॉल्यूम है, यहाँ पर ये जो वन वॉल्यूम है, it stands for what? It stands for fifty M L. Is that clear? It stands for fifty M L. ये आपको समझना पड़ेगा कि वो वन वॉल्यूम क्या माना जा रहा है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो आइए कुछ सवाल करने से पहले देख लो two is to one is to one का, two is to one is to two का रेशियो आ रहा है, जो कि सिंपल होल नंबर को रेशियो को बियर कर रहा है। कुछ सवाल की और आगे बढ़े, है ना बेटा, बड़ा ही आसान सा सवाल है। 50 ml of hydrogen completely reacts with Cl2 gas, then find out the required volume of Cl2 and the volume of HCl gas form. अब सबसे पहले क्या यहाँ पर Gay-Lussac law of combining volumes लगेगा? कैसे पता चलेगा? लगेगा। पहला गैसेस में होना चाहिए, और जब टेम्परेचर और प्रेशर के बारे में कुछ ना लिखा हो तो समझना कि सेम ही होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम इस रिएक्शन को यहाँ लिख लेते हैं, थोड़ा सा गंदा करने में मजा आएगा, वहाँ पर गंदा होगा थोड़ा अच्छा नहीं लगेगा, है ना, क्वेश्चन में लिख लिए। अब यहाँ पर देखो, इस रिएक्शन के अनुसार आप क्या लिख सकते हैं, आपका basic concept क्या बन सकता है? basic concept बन सकता है इसका वन वॉल्यूम, इसका वन वॉल्यूम, इसका टू वॉल्यूम बनाएगा, ठीक। अब आपके पास किसका वॉल्यूम दिया हुआ है? हाइड्रोजन का 50 ml, तो हाइड्रोजन बराबर कितना हो गया, हाइड्रोजन का वॉल्यूम ऑफ हाइड्रोजन क्या हो गया, 50 ml। आपने क्या माना था वन वॉल्यूम, इसका मतलब वन वॉल्यूम किसके बराबर हो गया, 50 ml। तो आप देखो इसका वन वॉल्यूम को इसका वन वॉल्यूम चाहिए, मतलब इसका 50 ml को किस कितना चाहिए, Cl2 50 ml चाहिए। और ये कितना बनाएगा, ये टू वॉल्यूम बनाएगा, और वन वॉल्यूम कितना वॉल्यूम के बराबर है, जल्दी से देखो 50 ml, तो ये कितना हो जाएगा टू इंटू फिफ्टी एम एल बेटा बना देगा हंड्रेड एम एल, सॉरी, ठीक है। तो यहाँ पर एक भी ऑप्शन करेक्ट नहीं है, ठीक है, प्रिंटिंग एरर हो सकता है भाई, सभी इंसान होते हैं, इसको आप जब दिमाग ना लगाए कि भाई कैसे हो गया प्रिंटिंग एरर, हो सकता है भाई, किसी से भी गलती हो सकती है। तो आंसर क्या आएगा आपका, आंसर आएगा 50 और 100, this will be the correct answer, ठीक है। इसको ऑप्शन ही बना लीजिए, ज़्यादा बेहतरीन रहेगा आपके लिए, तो इसमें कोई वैसी बात नहीं है, और ये कहीं ना कहीं आपके प्रेजेंस ऑफ माइंड को भी चेक करता है, ठीक है। इस तरीका से कभी-कभी गड़बड़ी हो जाती, कभी-कभी पता है NEET के एग्जाम में गड़बड़ी हो जाती, कभी-कभी जेई के एग्जाम में भी गड़बड़ी हो जाती है। तो अगर बच्चे थोड़ा सा दिमाग से काम करते हैं तो वहाँ पर वो कूल रहते हैं, ठीक है। और अगर ऑप्शन नहीं मिले, जैसे यहाँ तो आपने लिख दिया, तो वहाँ पर अपना ऑप्शन बना करके मत लिख दीजिएगा। एग्जाम हॉल में आप अपना ऑप्शन नहीं बना सकते, छोड़ करके आ जाइए, वो बोनस क्वेश्चन होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Calculate the final volume of the reaction mixture when 20 liter CO and 10 liter of oxygen are, are allowed to react to maximum possible extent of pressure and temperature, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ध्यान से, यहाँ पर CO है, साथ में O2 है, क्या बना देगा CO2। लेकिन याद रखना मैंने एक बात कहा था कि जब भी रिएक्शन लिखो तो बैलेंस करना जरूरी, इससे पहले वाला रिएक्शन ऑलरेडी बैलेंस था इसलिए मैंने बैलेंस नहीं किया, लेकिन ये रिएक्शन बैलेंस नहीं है, इसको बैलेंस करना पड़ेगा। तो यहाँ पर दो, यहाँ पर दो, अब ध्यान से देखो, क्या ये सारा कॉन्सेप्ट जो लिखा हुआ है, क्या ये सारे कॉन्सेप्ट के लिए Gay Lussac law of combining volumes आप लगा सकते हो? तो बोलना यस, बड़े ही आसानी से लगा सकते हैं, क्योंकि सारा कंडीशन में रिएक्टेंट भी गैसेस है और प्रोडक्ट भी गैसेस है और टेम्परेचर और प्रेशर सेम है, मतलब ये दोनों कंडीशन फुलफिल्ड हो रहा है, तो आप आसानी से Gay Lussac law of combining volumes लगा सकते हो। अब यहाँ से आपका बेसिक क्या ढांचा तैयार होगा, two volumes reacts with one volume forms two volume, am I right और रॉन्ग बेटा? यस I am right, ठीक है। अब यहाँ पर दो वॉल्यूम एक वॉल्यूम के साथ रिएक्ट करके दो वॉल्यूम बना रहा है, और क्वेश्चन में आपके पास सीओ कितना दे दिया है, 20 लीटर्स, ऑक्सीजन कितना दे दिया है, 10 लीटर्स, ठीक। अब मेरी बात को बड़े ही गौर से सुनना, बड़े ही गौर से। अब यहाँ पर इसका एक इसका दो के साथ रिएक्ट करके दो बनाएगा, तो इसका एक कितना है, इसका एक ऑक्सीजन का 10 लीटर्स जो मिनिमम हो, मतलब इसका 10 लीटर को अगर तुम 1 वॉल्यूम मान रहे हो तो इसको कितना चाहिए CO, two into ten litre चाहिए, और कितना CO2 बनेगा जल्दी से बताओ, टू इंटू टेन लीटर बनेगा। मतलब 20 लीटर्स CO के साथ रिएक्ट करेगा 10 लीटर ऑक्सीजन, तब क्या बनाएगा, 20 लीटर्स ऑफ CO2 बनाएगा। मतलब जो लास्ट में मिक्सचर होगा क्या उसमें CO होगा? देखो लास्ट का जो मिक्सचर बनेगा क्या उसमें CO होगा? तो बोलना नहीं। क्या ऑक्सीजन होगा? बोलना नहीं। क्या खाली CO2 होगा? ये सिर्फ डराने के लिए था क्वेश्चन में कि find out the volume of the mixture, जबकि यहाँ मिक्सचर में एक से अधिक है ही नहीं कोई चीज, यहाँ पर सिर्फ क्या बन बच रहा है, CO2। इसका मतलब उसके मिक्सचर में एक से अधिक कंपोनेंट है ही नहीं, वो मिक्सचर क्या है, प्योर है, सिर्फ CO2 ही CO2 है, क्योंकि आपने 10 लीटर्स क्या ले लिया है, ऑक्सीजन, और 20 लीटर्स क्या ले लिया है, कार्बन मोनोऑक्साइड। ये दोनों आपस में कंप्लीटली कंज्यूम हो जा रहे हैं, कंप्लीटली कंज्यूम हो जा रहे हैं। तो जो आपके पास मिक्सचर आएगा उसमें सिर्फ एक ही कंपोनेंट मिलने वाला, वो क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड। तो ऑप्शन कौन सा सही होगा, option A is correct option. आइए next question, next question same ही है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए आपको धन्यवाद मेरी ओर से। I hope आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा, law of conservaion of mass समझ में आया होगा, law of definite proportion समझ में आएगा, Gay Lussac law of combining volume समझ में आया होगा, और law of multiple proportion भी समझ में आया होगा। ये सारी चीजें समझने पर आपको फीलिंग खतरनाक वाला आ रहा होगा। क्यों? क्योंकि आपने बेसिक से लेकर एडवांस तक समझा। बेसिक से लेकर एडवांस कैसे? आपने हर एक लॉ को सिर्फ पढ़ा नहीं है, सिर्फ उस लॉ के स्टेटमेंट को ट्रांसलेट नहीं किया है, आपने उसको फील किया है कि कहाँ लगा सकते हैं, कहाँ नहीं लगा सकते, और साथ ही साथ सवाल बनाने पर आपका कॉन्फिडेंस भी डेवलप हो गया होगा। तो फिर से वंस अगेन धन्यवाद, जय हिंद।